लंबी समेश से पतवार सरकल चिम्भो में स्थाई पतवारी ना होने से ग्रामिन दिक्ते जेल रहे हैं जिस पर ग्रामिनों के एक प्रतporte जीमंडल ने डिसी हमीरपूर से मिल कर जल स्थाई पतवारी तैनात करने की गुहार लगाई है वहीं ग्रामिनों ने दो टुक शब्दों में जिला परसासन को चिताया है कि अगर जल समस्या का हल नहीं होता है तो ग्रामिन डीसी कारेले गेट पर बैठ कर धरना बरदर्शन करेंगे ग्रामिनों का अरोप है कि स्थाई पटवारी ना होने से लोगों को जमीन, इंतकाल, सपत पत्र बनवाने के लिए दिक्कती पेश आ रही है लोगों का कहना है कि लोगों की जमावंदी में भी काफी खामिया है लेकिन पिछले दस सालों से पटवार सरकल में पटवारी केबल एक बार ही महीने में आने से कोई भी काम ठीक से नहीं हो पा रहा है चम्बो की परधान प्रोमिला देवी ने बताया है कि महीने में एक बार ही पटवारी आता है इस कारण कोई भी काम नहीं हो पाता है जिस कारण पंचायत के काम भी रुके पड़े हैं और ग्रामिनों ने कहा कि अगर पटवारी की समस्या का हल नहीं होता है तो ग्रामिन धर ही ज़िए अधाय है वो दिस साहिए बाहर दरना पड़ा समझे लोग दान परमला प्रमारी नाम पड़ाइच मो भूल दिशिस साहिए लिए क्योंकि हमारे पास कई सालों शें पटवारी की समस्या बनी हुई है कि लगवार दस सालों शें पटवार नेकत नहीं किया गया तु आपको निया पटवारी देगे लेकिन आज तक हमारी सुमः को पूरा लगुए गया और इसलिए आज हम जुशलाँ साफस में मिरने आए हैं कि हमारी सुमः को कूरा कि लिए कहा कि जल्द पटवारी की निठी की जाए और पटवार सरकल चंबों के अधीन आने वाले ग्रामिनों की समस्या का हल कर्वाय जाए कीर सिंग पुपरदान कराम पुजेश चम्बो हुए हम इसी साथ से मिलने इसलिए आये हैं क्योंकि हमारे को समस्या पटवारी की है पटवारी हमारे पटवार सरक चम्बो में तकरीबन दस साल से इस्तान चर रहा है और इसको मिलने के हफ्ते के एक बार जब पटवारी आता है तो उसी टेह भी कोई तसील में काम पड़ जाता है या कहीं और अमर्जनसी पड़ जाती है तो लोगों के काम पूरे पेंडिंग पड़े हुए और जो जमाबंदी हमारी है वो साथ आर के बाद हमारी जमाबंदी नहीं हुए इस कारण हमें बहुत बर्चाने का जेरना पड़ रही है हम दिसी साब से मेधन करते हैं कि हमारी इस मस्या को लेकर जल्दी से जल्दी के हमें पटवारी दिया जाए